हेलो दोस्तों, हमारे एजुकेशन चैनल में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। हमारे एजुकेशन चैनल को आप लोग देख रहे हैं, आप लोग के हम लोग बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे चैनल को क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। देखिए, आप लोग के बीच आज लाए हैं H C F. H C F यानी कि महत्तम समावर्तक, यानी देखिए इसका फुल फॉर्म जो होता है वो होता है हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि हाईएस्ट कॉमन सॉरी फैक्टर, यानी कि यहाँ पे देखिए फैक्टर होता है। यानी कि एच सी एफ का कोई पूछे कि फुल फॉर्म क्या होता है तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि जो सबसे बड़ा कॉमन हो वही आपका एच सी एफ का क्या होता है, आंसर होता है। अब देखिए जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं यानी हिंदी में मसा और इंग्लिश में बोलते हैं एच सी एफ, जिसको हम लोग कहते हैं महत्तम समावर्तक। और ये देखिए एग्जाम में आता है। अब देखिए जैसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हम लोग किस प्रकार से निकालेंगे एच सी एफ, जैसे यहाँ पे दे दिया छः और यहाँ पे दे दिया आठ। अब इस दो जो नंबर दिया, ये दिया छः और आठ, ये दोनों का अगर एच सी एफ पूछ रहा है तो एच सी एफ क्या होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ छः का हम लोग फैक्टर करें तो छः का देखिए यानी कि डिविजिबल जो है एक से भी डिविजिबल है, दो से भी है, और यहाँ पे कितना तीन से है, और यहाँ पे अपने आप यानी कि सिक्स है। इसी प्रकार से अगर हम लोग एट को देखें तो एट को फैक्टर करेंगे तो इसका एक होगा, इसके बाद दो होगा, इसके बाद देखिए चार होगा, इसके बाद खुद अपने आप यानी कि आठ होगा। अब इसमें देखेंगे कि यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि जो सबसे बड़ा और जो कॉमन है वही एच सी एफ होता है। तो देखिए एक तो है इसमें भी कॉमन, इसमें भी एक कॉमन है, लेकिन यहाँ देखिए छः है, इसमें क्या है आठ है, यहाँ पे देखिए तीन है, यहाँ पे क्या है चार है, लेकिन ये दोनों कॉमन नहीं है। तब देखिए यहाँ पे जो कॉमन है ये आपका क्या है दो है, तो हम लोग कह सकते हैं कि छः आठ का मसा जो होगा यानी कि एच सी एफ वो कितना हो जाएगा आपका दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं एच सी एफ निकालते हैं। इसी प्रकार से देखिए सोलह हो गया और यहाँ पे बारह है, तो सोलह बारह का अगर एच सी एफ पूछ दे कि सोलह बारह का एच सी एफ कितना होगा तो हम लोग किस प्रकार से निकालेंगे। तो देखिए सोलह एक से डिविजिबल है, दो से है, तीन से तो नहीं है तो तीन नहीं लिखेंगे, चार होगा, पाँच भी नहीं है, छः नहीं है, आठ है तो आठ लिखेंगे। इसके बाद खुद अपने आप कौन है, सोलह है। इसके बाद देखिए बारह किससे किससे डिवाइड लगता है, तो एक से दो तीन, यहाँ पे चार हो गया, यहाँ पे देखिए छः और यहाँ पे क्या है बारह। अब इसमें देखेंगे कि यानी हाईएस्ट कॉमन, यानी जो दोनों में कॉमन है लेकिन वो हाईएस्ट नंबर, यहाँ देखिए सोलह, यहाँ बारह कॉमन नहीं है, आठ है, छः है कॉमन है, लेकिन देखिए यहाँ पे चार है, चार है, तो दोनों में कॉमन है, यानी कि यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि मसा बराबर आपका क्या होगा, यानी कि चार होगा। तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, सिंपल में मसा निकालते हैं। अब देखिए इसके बाद यानी कि जो आपको मसा निकाला जाता है वो दो टाइप्स के निकाला जाता है, यानी कि हम लोग मसा को दो विधि से क्या करते हैं, निकालते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए टू टाइप्स हो गया, यानी यहाँ कह सकते हैं टू टाइप्स। तो टू टाइप्स में यानी कि यहाँ पे टू टाइप्स, तो टू टाइप्स में एगो हो गया देखिए फैक्टर मेथड और एक हो गया डिवाइड मेथड, यानी कि एक गुणनखंड विधि से हम लोग निकालते हैं फैक्टर यानी गुणनखंड विधि, और एक होता है आपका यानी कि भाग विधि। अब यानी कि एचसीएफ दो तरह से हम लोग निकालते हैं, यानी कि एक फैक्टर मेथड और एक होता है डिवाइड मेथड। तो देखिए फैक्टर मेथड में अगर करें छः और यहाँ पे आठ और इसका एचसीएफ पूछे तो सबसे पहले इसको हम लोग प्राइम फैक्टर करेंगे, तो प्राइम फैक्टर करेंगे तो दो से देखिए तीन बार में कटा, दो से यानी चार, फिर दो से इसको डिवाइड देंगे तो देखिए दो। अब यहाँ पे आपका आया छः, तो छः का फैक्टर जो आया वो दो और तीन आया, और आठ का जो फैक्टर हुआ वो देखिए आपका दो, दो और कितना है दो है। इसमें हम लोग यानी कि जो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से जो हम लोग एचसीएफ निकालते हैं वो देखिए सबसे जो कॉमन होता है उसको हम लोग एचसीएफ लिखते हैं। तो यहाँ लिखेंगे कि मसा यानी कि एचसीएफ बराबर कितना आपका हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग एचसीएफ निकालते हैं। अब देखिए इसी प्रकार सेकंड सवाल लेते हैं, सोलह यहाँ पे देखिए अट्ठारह, तो सोलह का फैक्टर करेंगे तो दो सौ हो जाएगा आठ, फिर दूसरे करेंगे तो चार, फिर दूसरे करेंगे तो दो दूनी चार, फिर दूसरे करेंगे तो यहाँ हो जाएगा नौ दूनी अठारह, फिर तीन से तीन तिहाई क्या हो जाएगा नौ। सोलह के हम लोग लिखेंगे यहाँ पे अठारह को लिखेंगे तो सोलह लिखेंगे दो, दो कितना बार यानी कि चार बार ही टूटा। इसके बाद अठारह को तो दो तीन और क्या आया तीन, यानी कि देखिए यहाँ पे जो कॉमन है वो आपका क्या होता है एच सी एफ होता है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि मसा बराबर यानी कितना हो जाएगा तो दो आंसर हो जाएगा। तो हम लोग इस प्रकार से भी मसा को क्या करते हैं निकालते हैं। अब देखिए यानी कि जो आगे का मेथड है यानी कि क्या डिवाइड, तो डिवाइड मेथड से हम लोग किस प्रकार से निकालते हैं ये आप पढ़े भी हैं एग्जाम में, देखते हैं कि क्लास टेंथ में देखते हैं कि स्टैंडर्ड बन के आ जाता है और तीन नंबर के साथ आता है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, गलती कर देते हैं। उसका जो विधि है वो भी हम लोग देखेंगे। देखिए तब डिवाइड मेथड यानी कि हम लोग देख रहे हैं ये वाला, जैसे चार है यहाँ पे पाँच है, इसको हम लोग भाग विधि से बनाएंगे तो छोटा से बड़ा में भाग देंगे तो चार एकम कितना आया यानी कि चार बच गया आपका कितना एक। अब एक से फिर डिवाइड किसको देंगे यानी कि चार को, तो यहाँ पे देखिए चार बार में आपका क्या हो गया यानी डिवाइड लगा, तो हम लोग कह सकते हैं कि एचसीएफ का आंसर कितना होगा यानी चार पाँच का एचसीएफ जो होगा वो आपका एक होगा। अब इसको देखिए इसी प्रकार से अगर हम लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भाग आता है क्लास टेंथ में कि भाग एल्गोरिदम विधि से मसा या भाग यूक्लिडियन एल्गोरिदम, यहाँ यूक्लिडियन भी कह सकता है, यूक्लिडियन एल्गोरिदम विधि से मसा ज्ञात करें। तो ये जो लिखता है यहाँ पे कि भाग यूक्लिडियन एल्गोरिदम विधि से मसा ज्ञात करें, तो हम लोग किस प्रकार से मसा यानी कि ज्ञात करना है, तो जैसे आप मसा निकालते हैं उसी प्रकार से मसा निकालिए। इसको सजाने के लिए सिर्फ एक फॉर्मूला होता है जो हम लोग पढ़े हैं बचपना में, यानी कि भाज बराबर जो होता है वो होता है भाजक गुने भागफल और जोड़ का होता है यानी कि शेषफल होता है। ये आपको क्लास टेंथ में यानी कि क्लास टेंथ में आपको पूछा जाता है, और ये पूछा जाता है जिस प्रकार से पूछा जाता है उसी प्रकार से हम लोग देखेंगे, और देखेंगे तो उस प्रकार से हम लोग को नंबर एकदम पूर्ण रूप से मिल जाएगा, नहीं तो नहीं मिल पाएगा, आप गलत बना दीजिएगा। तब तब भाज देखिए, इसको हम लोग बोलते हैं भाज, यानी इसको बोलते हैं भाज, इसको हम लोग देखिए बोलते हैं भाजक, इसको हम लोग बोलते हैं भाजक, इसको बोलते हैं यानी कि भागफल जितना बार में ये <clears throat> लगा। इसके बाद जो बचा उसको हम लोग देखिए बोलते हैं शेषफल। अब यहाँ पे हम लोग इसको सजाएंगे तब भाज इक्वल टू जो होता है वो भाजक गुने भागफल प्लस शेषफल। तब भाज यहाँ पाँच लिखे बराबर यानी कि चार गुना एक प्लस कितना एक, देखिए चार एकम चार, चार एक कितना हो रहा है पाँच। अब इस चार को बाहर निकालेंगे, इसको भाज बना दिए तो यहाँ पे एक गुना कितना चार प्लस जीरो। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि मासा इक्वल टू कितना आंसर, एक आपका आंसर आया। इसी प्रकार से देखिए नेक्स्ट सवाल, यानी कि जो सेकंड सवाल आपका देगा वो आपका है यानी कि देखिए सोलह और यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं चालीस, सोलह और चालीस का अगर मासा पूछे तो यहाँ पे हम लोग सोलह से यहाँ पे चालीस को डिवाइड देंगे तो सोलह देखिए दूनी क्या होता है बत्तीस, बच गया यहाँ पे आठ, आठ से देखिए यहाँ सोलह को भाग देंगे तो आठ दूनी क्या हो जाएगा यानी सोलह, यानी कि एच सी एफ जो आपका आएगा वो क्या आएगा आठ आएगा। तो हमको भाग एल्गोरिदम विधि से सजाना है तो यहाँ पे लिखेंगे भाग एल्गोरिदम विधि से, यानी कि भाज बराबर भाजक गुने भागफल और जोड़ क्या होता है शेष। अब देखिए तो भाज आपका क्या हो गया चालीस, तो चालीस लिखेंगे, सोलह गुना कितना दो प्लस रिमाइंडर कितना बच गया यानी कि आठ बच गया। <clears throat> इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे यानी कि इसको देखते हैं यहाँ पे तो सोलह को बाहर निकालेंगे तो देखिए सोलह आ गया, यहाँ पे आपका क्या हो गया यानी कि जो आया यहाँ सोलह तो यहाँ पे आठ गुना दो और प्लस क्या जीरो, तो यहाँ पे देखिए मसा इक्वल टू आपका जो आएगा ये वाला हो जाता आंसर यानी कि आठ हो जाता है। तो इस प्रकार से देखते हैं कि यानी class tenth math मसा पूछा जाता है यानी कि एचसीएफ पूछा जाता है, तो इस प्रकार से हम लोग बनाते हैं सवाल को, और आप इसी प्रकार से प्रैक्टिस कीजिए जिससे आपको आगे का सवाल आराम से बन सके। जय बिहार, जय भारत।